देखिए दोस्तों, ये नमकीन हमारी बिल्कुल काजू के शेप में और कितना क्रिस्पी बना है, इसकी आवाज़ आप लोग सुन रहे होंगे। और ये देखिए, मैं तोड़ कर भी दिखाती हूँ। देखिए, बहुत ही अच्छा बना है ये। तो इसे बनाते कैसे हैं, चलिए हम देख लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, sandhya ki rasoi हैज़ में आप लोग का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। ये मैंने लिया है एक कटोरी आटा। आज हम बहुत ही हेल्दी स्नैक्स बनाएंगे। इसे तो मैदे से भी बनाते हैं, लेकिन मैं हेल्दी बना रही हूँ, इसलिए मैं आटा ली हूँ। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी आटा ली हूँ। इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच अजवाइन। ये देखिए, अजवाइन को थोड़ा हाथों पर लेकर और इसे मसल लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है, ये आधा चम्मच है, इसे मंगरैल बोलते हैं, कहीं कहीं कलौंजी भी बोलते हैं, तो इसे लिया है। और मैंने यहाँ पे एक चम्मच, ये बड़ा चम्मच है, इसे एक चम्मच रिफाइन लिया है मोयन के लिए। अब हम इसमें डालकर और अच्छे से मिलाएंगे, दोनों हाथों से इसे मिक्स करेंगे। इसे हाथों से मसल मसल कर और फिर हम इसमें मिक्स करेंगे, मोयन को मिलाएंगे। जब हमारा मोयन अच्छे तरह से मिल जाए फिर हम इसे चेक करेंगे कि मोयन हमारा अच्छे से लगा है कि नहीं। ये देखिए, ऐसे बांध कर देखेंगे, इसका मतलब हमारा मोयन परफेक्ट है इसमें। तो चलिए अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे सख्त गूंद लेंगे। ज़्यादा नरम नहीं, रोटी जैसे बनाते हैं वैसे नहीं, और ज़्यादा इसे थोड़ा सख्त ही गूंदते हैं। तो इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसे इसका एक डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इसे तैयार कर लिया। ये बहुत ही सख्त मैंने गूना है। अब हम इसे ढककर थोड़ा देर के लिए छोड़ देंगे, दस मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। दस मिनट हो गए हैं। अब मैं इसे देखिए, देख रहे हैं आटा हमारा बिल्कुल सेट हो चुका है। अब हम इसे बेलेंगे। ये इसे मैं दो टुकड़े में कर ली हूँ, दो लोई बनाऊंगी और इसे हाथों से थोड़ा ऐसे गोल कर लेंगे। ये थोड़ा सख्त होता है तो इसे थोड़ा लोई बनाने में वैसे इतना चिकना नहीं होता है, तो इसे हाथों से थोड़ा मसल मसल कर तब इसे बनाएंगे। इसे ऐसे गोल गोल कर कर और फिर हम इसे बेल लेंगे। आप चाहे तो थोड़ा सा आटा भी लगा सकते हैं, लेकिन ये तो बहुत सख्त होता है तो इसमें आटा लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। मैं ऐसे ही देखिए बेल दे रही हूँ। इसे पे, इस पे थोड़ा प्रेस कर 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 और तब बेलना पड़ता है, क्योंकि ये हार्ड होता है ना, तो इसे थोड़ा प्रेस कर कर के तब हम इसे बेलेंगे।
ये देखिए, इसे ऐसे पलट पलट कर बेलेंगे ताकि एक तरफ से नहीं बेले, हाँ इसे पलट पलट कर बेले, ऐसे उठा उठा कर कि ये चिपके नहीं। ये देखिए ऐसे उठा कर हम बेलेंगे तो ये चिपकेगा नहीं। ये देखिए मैंने ये बेल लिया। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि इसे काजू के शेप में कैसे लाते हैं। आमतौर पे तो इसे हम लोग चाकू से काटते हैं, ऐसे ऐसे इसे चाकू से ऐसे काटते हैं, लेकिन ये देखिए हम इसे मैं ये चम्मच ली हूँ। आप चाहे तो किसी बहुत छोटे से जो शीशी होती है दवाई की उसके ढक्कन से काट ले। पहले हम लोग उसी से काटते थे, लेकिन अभी वो मेरे पास नहीं है, तो मैं इससे आप लोग को काट कर दिखा रही हूँ। देखिए ये बहुत ही आसानी से कट जाता है इससे। ये देखिए इसे, और इसे बार बार मतलब साइड साइड से भी चारों तरफ से इसे हम घुमा घुमा कर काट लेंगे, फिर इसमें आटा बर्बाद नहीं होता। एक ही बार बेलेंगे और सारा काट लेंगे। देखिए कितना अच्छा कट रहा है, काजू के डिज़ाइन में कट रहा है ना। तो आप चाहें तो चम्मच, बड़ा चम्मच ले सकते हैं बड़ा बड़ा शेप में लाने के लिए, या ये मैं छोटे चम्मच से काट रही हूँ। देखिए ऐसे ऐसे ही हम सारे को काट लेंगे। देखिए कितने अच्छे से कट जाता है, ये चिपकता है लेकिन फिर निकल जाता है। तो इसे हम बस ऐसे पकड़ेंगे, थोड़ा सा प्रेस करेंगे और ये कट जाएगा और बहुत ही जल्दी कट जाता है। ये देखिए और कितना अच्छा बन रहा है। ऐसे ही हम सारे को काट लेंगे। देखिए दोस्तों मैंने ये सारा काट लिया। ये देखिए ऐसे ये चिपकता है लेकिन फिर ये ठीक हो जाता है, एक में चिपक कर नहीं रहेगा, ऐसे थोड़ा देखने में हो जाता है। तो चलिए अब हम इसे तल लेते हैं। ये मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है और इसमें तेल डाल दिए हैं। मैंने रिफाइंड डाले हैं, आप जो तेल खाते हैं वो डाल लें। और ये देखिए इसे चेक करते हैं, तेल हमारा देखिए अब गर्म हो रहा है, ये गर्म हो गया है। अब हम फटाफट से सारे को तल लेंगे। इसे मैं निकाल लेती हूँ। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे इसे फ्राई करने के लिए। जब तेल गर्म ना हो तब ना डालें, नहीं तो ये सारे चिपक जाएंगे और इतना क्रिस्पी भी नहीं बनेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे। ये देखिए अब ये कैसे पक रहा है ना, तो तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें सारे डालकर फ्राई कर लेंगे। मैं देखिए इसे तलने में ज़्यादा तेल भी नहीं लगता, मैंने बहुत कम ही तेल डाले हैं और थोड़े थोड़े कर कर इसमें मैं सारे को तल लूँगी। और इसे तलने के बाद भी इसमें तेल बहुत ही कम कम सोखता है, तेल ये बहुत ही कम सोखता है। तो इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए ऐसे इसे चारों तरफ से डाल देंगे और हल्का हल्का इसे ऐसे चला लेंगे। ये तो पकेगा तो खुद अपने आप छोड़ देगा, लेकिन फिर डालने के बाद इसे चारों तरफ से ऐसे फैला लेंगे। इसे तलने के बाद ये बिल्कुल काजू के शेप में आ जाते हैं, लगता है कि ये काजू की ही नमकीन है। तो इसे आप लोग एक बार ज़रूर बनाइएगा और सबको बनाकर दिखाइएगा, सब आपकी तारीफ़ करेंगे कि ये कैसे किया।
हम इसे हल्का लाइट ब्राउन होने तक तलेंगे। ये देखिए, अब ये थोड़ा तो हो गया है, लेकिन और हम इसे पाँच मिनट और तलेंगे। इसे तलने के लिए कम से कम सात से आठ मिनट लग जाते हैं। बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे तलेंगे और सात आठ मिनट बाद हम इसे निकालेंगे। तो ये देखिए, मैं आप लोग को दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका और शेप तो काजू की ही है। इसे ऐसे निकालेंगे और ऐसे थोड़ा हम कर लेंगे कि ताकि इसमें जो रिफाइन हो वो कढ़ाई में हमारी रह जाए। तो हल्का ऐसे प्रेस कर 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 जब भी छन्नी से निकाले तो थोड़ा इस पर ऐसे छिटक दें ताकि इसमें का सारा रिफाइन निकल जाए। और फिर बाकी को हम डाल देंगे इसे। और ये देखिए, डाल कर इसे फैला देंगे, फिर हम इसे तल कर निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे तल लिए हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं, काजू जैसे लग रहे हैं ना। और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं ये। इसे आप स्टोर कर कर भी रख सकते हैं, दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीने तक भी रख सकते हैं इसे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए, मैं तोड़ कर दिखा रही हूँ आप लोगों को। ये देखिए दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगला वीडियो मैं जल्द लेकर आऊँगी, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।